वहीं इसके साथ अगर हम cotton पर भी नजर डालें तो cotton पर भी दबाव बनता हुआ दिखाई दिया है। एमसीएक्स पर वायदा के अंदर ऊपरी स्तरों पर मुनाफा वसूली हावी हुई है। मंडियों में नई आवक आने से ऊपरी स्तरों पर दबाव है। वहीं डब्ल्यू ने चीन का कंजम्पशन अनुमान घटाया है। cotton का ग्लोबल फंडामेंटल काफी मजबूत है, लेकिन कंजम्पशन का अनुमान घटने के चलते कीमतों के ऊपर दबाव बनता हुआ दिखाई दिया है। वैसे देखा जाए तो cotton का पूरी दुनिया में उत्पादन में गिरावट का अनुमान लगाया जा रहा है। अमेरिका में cotton का उत्पादन तीन फीसद कम रहने का अनुमान है। वहीं भारत में भी उत्पादन कम रहने का अनुमान लगाया गया है। वर्ल्ड cotton कंजम्पशन ग्रोथ में दो फीसद, दो दशमलव नाइन फीसद की बढ़ोतरी की संभावना जताई गई है। वहीं कोरोना के बाद डिमांड बढ़ने से कीमतों को सपोर्ट मिलता दिखाई दिया है। यानी कि cotton के पूरे अगर फंडामेंटल पर नजर दौड़ाएं तो cotton का फंडामेंटल काफी सपोर्टिव है, जिसके चलते उम्मीद है कि cotton में फिलहाल तेजी बनी रह सकती है। आज हम वायदा के अंदर cotton के अंदर वापस से रिकवरी आते हुए देख रहे हैं और जनवरी वायदा डेढ़ फीसद तक तेज हो चुका, हो चुका है, जबकि दिसंबर वायदा में अभी आधे फीसद की ही तेजी देखने को मिल रही है। उम्मीद की जा रही है कि cotton जो है दिसंबर वायदा बत्तीस हजार तक ऊपर जा सकता है। वहीं जनवरी वायदा साढ़े बत्तीस से तैतीस हजार के स्तर दिखा सकता है। यानी घरेलू बाजारों में भी तेजी का माहौल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। करेक्शन के अंदर cotton और cotton oil सीड केक, इन दोनों ही कमोडिटीज के अंदर खरीदारी की रणनीति बनाकर चलना चाहिए। थोड़ा सा होरिजन लंबा रखें। अगर इसका आपका आउटलुक थोड़ा लंबा है, आप थोड़ा वेट कर सकते हैं, तो जिन भी किसानों के पास cotton रखा हुआ है, कपास है, उसको थोड़ा सा आप होल्ड करके चले, क्योंकि उम्मीद है आने वाले दिनों में एक बार फिर से हजार से पंद्रह सौ रुपए की तेजी कपास के अंदर आती हुई दिखाई दे सकती है।